तो यार देखो, जब मैंने फीमेल थॉर की ओरिजिन बताई थी तब मैंने वहां गौर the God butcher के ओरिजिन को भी थोड़ा सा टच किया था, लेकिन जब से ये ऑफिशियली कंफर्म हुआ है कि Christian Bale Thor Love and Thunder में गौर the God butcher का रोल करने वाले हैं, तो सब बस एक ही डिमांड कर रहे हैं कि इस कैरेक्टर की स्टोरी को थोड़ा डिटेल में बताओ। तो यार आज मैं वही कवर करूंगा और ये भी बताऊंगा कि एम सी यू में गौर the God butcher जैसे अल्टीमेट विलन से क्या इंपैक्ट हो सकता है। तो कहानी की शुरुआत होती है एक बहुत ही दूर के प्लैनेट से, लगभग आज से तीन हज़ार साल पहले। इस प्लैनेट पे हर जगह भूखमरी है, खाने को कुछ नहीं है, तरह तरह की बीमारी फैल रही है, कभी भूकंप तो कभी बाढ़, ऐसे करके धीरे धीरे ये प्लैनेट खत्म हो रहा है। इस प्लैनेट पे जीवन के नाम पे एक छोटा सा कबीला है जो कि बस जिंदा रहने के लिए इधर से उधर जाते रहता है और कई जंगली जानवर भी भरे पड़े हैं। कबीले वाले काफी ज्यादा धार्मिक हैं और वो इतने बुरे हालात में भी भगवान पे आस्था रखे हुए हैं। और इसी कबीले का हिस्सा है गौर, जिसके आंखों के सामने बचपन में ही उसकी माँ को कुछ जंगली जानवरों ने मार दिया। जब वो बड़ा हुआ तो उसकी पत्नी एक भूकंप के चलते मर गई। उसके गोद में ही उसके बच्चों ने भूख प्यास से दम तोड़ दिया। सब कुछ से हार के अपने बच्चों को खोने के बाद दुख और गुस्से में उसने अपने लोगों के बीच बोल दिया कि उनका भगवान स्वार्थी है, जो कि सिर्फ अपने बारे में सोचता है, उनके बारे में नहीं, वो उनकी प्रार्थना नहीं सुनता। ये सब सुन के धार्मिक कबीले वालों को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो उसे अपने कबीले से निकाल देते हैं और उसे अपने हाल पे छोड़ देते हैं। गौर उस दिन के बाद से इधर उधर भटकने लगा। कबीले वालों का साथ ना होने के कारण वो अपनी आखिरी सांस गिन रहा था। उसका अंत नजदीक था। इसी तरह भटकते भटकते कुछ दिन बाद गौर को दो गॉड्स आसमान में दिखे, वो भी एक दूसरे से लड़ते हुए। एक ने गोल्डन कलर का आर्मर पहना था और एक ने ब्लैक कलर का आर्मर। ब्लैक कलर आर्मर पहने हुए कोई और नहीं बल्कि नल था, the god of symbiotes. अब ये दोनों गॉड्स आपस में क्यों लड़ रहे थे, इसकी भी एक अलग स्टोरी है जो कि मैं यहाँ शॉर्ट में बता देता हूँ। तो नल को आप एक गॉड लाइक एंटिटी समझ सकते हो जो कि डार्कनेस में राज करता था सेवेंथ कॉस्मोस के क्रिएशन से पहले। लेकिन जब सेलेस्टियल्स आए और उन्होंने अपना क्रिएशन स्टार्ट किया तो लाइट ऑफ क्रिएशन ने नल को जगा दिया। नल ने अपने शैडो से एक वेपन बनाया जिसे आज हम नेक्रोसॉट के नाम से जानते हैं, जो कि one of the most powerful weapon है। नल ने नेक्रोसॉट के एक स्विंग से ही एक सेलेस्टियल का सर धड़ से अलग कर दिया। अगर आपको याद हो तो गार्डियंस ऑफ the Galaxy में नोवेयर नाम का एक प्लेनेट दिखाया गया था जो कि उसी सेलेस्टियल का ही हेड था जिसे कि नल ने मारा था। खैर इसी के बाद उसने अगले हजारों साल तक अपने नेक्रोसॉट के हेल्प से कई गॉड्स को मारा और इसी तरह उसका सामना एक army of gold armour god से हुआ, जहां उसने सबको मार तो दिया लेकिन आखिरी बचे एक गोल्डन आर्मर गॉड ने अपने भाले से उसे बुरी तरह से घायल कर दिया और दोनों लड़ते हुए गॉर के सामने जाकर गिरे। दोनों ही बुरी तरह से घायल थे। नल डीप स्लीप में जा चुका था लेकिन जिंदा था। यहीं पे गोल्डन आर्मर्ड गॉड ने गौर से मदद मांगी। ये सब देख के गौर को और गुस्सा आ गया। उसने बोला, जब मुझे तुम्हारी मदद चाहिए थी तो तुम सब कहाँ थे?
और गुस्से में उसने पास ही गिरा नेक्रोसॉर्ड उठाया और उस घायल गॉड को मार दिया। किसी तरह से उसे नेक्रोसॉर्ड से और भी ज्यादा पावर्स मिल गए और उसने कसम खाया कि वो हर उस गॉड को मार देगा जिसने कि उसकी प्रार्थना को कभी नहीं सुना। यहीं से वो एक अपने सफर पे निकल पड़ा जहां वो सारे गॉड्स को ढूंढ रहा था जिसने कि उसके प्लेनेट को बर्बाद किया था, जैसे कि god of fear, god of chaos, god of plagues, god of earthquake. ऐसे ऐसे करके उसने हजारों गॉड को मार दिया और उसका नाम पड़ा gorr the god butcher. इसके बाद उसका सामना हुआ गॉड ऑफ थंडर थॉर से, जहां उनकी फाइट भी बहुत बड़ी चली, बट अल्टीमेटली थॉर ने गौर को मार दिया। अब मैंने थॉर और गौर की ये फाइट को बहुत ही सिंपल वे में बता दिया है, बट इसकी एक बहुत ही लंबी और कॉम्प्लेक्स स्टोरी लाइन है, जहां टाइम ट्रैवल से लेकर थॉर के तीन तीन डिफरेंट वर्जन्स भी हैं। बस इतना समझ लो कि इन the end Thor ने गौर को मार दिया था। गौर को मारने के बाद थॉर को ये रियलाइज जरूर हो रहा था कि गौर जो भी कह रहा था उसमें उसके जैसे गॉड्स की भी गलती है, लेकिन उसे पूरा भरोसा नहीं था। लेकिन निक फ्यूरी, जिनके पास उस टाइम I of watcher के पावर्स थे, उन्हें यूनिवर्स के सारे सीक्रेट्स पता थे और उन्होंने धीरे से थॉर के कान में बोल दिया कि गौर सही था। और यहीं पे थॉर के हाथ से हैमर नीचे गिर गया और वो अनवर्दी हो गया। तो एक तरह से इनडायरेक्टली ही सही, लेकिन गौर की जीत हो गई। अब देखो यहाँ पे जो मैंने बताया है वो गौर की स्टोरी बहुत ही सिंपल वे में थी, लेकिन एम सी यू में इस कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस करना, वो भी Christian Bale के साथ, बहुत ही ज्यादा इंपैक्टफुल हो सकता है, क्योंकि गौर एक ऐसा विलन है जिससे कि ऑडियंस बहुत ज्यादा कनेक्ट कर पाएंगे। अब पूछोगे कैसे, तो भाई अगर आपको किसी भी मूवी का मेन विलन याद होगा तो वो सिर्फ इसलिए होगा क्योंकि इस विलन की बैक स्टोरी इमोशनल होगी। थैनोस, जोकर, एरिक किलमॉन्गर से लेकर बैरन जीमो, और यही सेम चीज यहाँ होने वाली है, क्योंकि भाई गौर की स्टोरी बहुत ही ज्यादा इमोशनल है, जिससे कि ये विलेन दूसरे विलेन से भी बहुत ज्यादा इंपैक्टफुल होगा। और ऊपर से Christian Bale का परफॉर्मेंस तो है ही। आपके इस पर क्या थॉट्स हैं कमेंट जरूर करना। होप सो कि वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो वीडियो लाइक करना, शेयर करना एंड कुछ मिस नहीं करना चाहते तो सब्सक्राइब करना। और हाँ, ये इस साल का लास्ट वीडियो है, तो वेरी हैप्पी न्यू ईयर, और मिलते हैं अब जनवरी दो हज़ार इक्कीस में। मेरे सेकंड चैनल का कोई वीडियो देखने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें और फीमेल थॉर की ओरिजिन जानने के लिए नीचे वाली। मिलते हैं फिर next year. Till then, be desi, be nerd.